हेलो दोस्तों, तो स्वागत है आपका मेरे चैनल कोड हैकर्स में।
तो चलिए शुरू करते हैं।
तो जो भी मेरे चैनल पर नए आए हैं तो दोस्तों आज हमारा if else का पार्ट टू है। इस पार्ट टू में हम पाँच क्वेश्चन करने जा रहे हैं। बिना आपका टाइम वेस्ट किए मैं अपना पहला क्वेश्चन शुरू कर
सवालों को करने के लिए देखिए, एक तो बेसिक ट्रिक है, एक तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए महाकाल का, दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए।
तो हमारा पहला क्वेश्चन है ऑपरेटर। पहले मैं आप इस, आपको इसकी डिस्क्रिप्शन दे देता हूँ हमें करना क्या है। तो हमें क्या करना है, हमें दो नंबर ले लेने हैं ए और बी, और एक कैरेक्टर ले लेना है ओ पी नाम का, ठीक है। फिर हमें क्या करना है, उन दो को हमने जो हमारे इंटीजर हैं उनको पहले सिन करवा देना है। फिर एक ओ पी, ओ पी का मतलब ऑपरेटर लेना है, या तो प्लस माइनस ऐसे करके आपको कोई भी एक ऑपरेटर लेना। मान लो हम इसमें क्या करेंगे, हम एक प्लस ले लेंगे ऑपरेटर, तो अगर बंदा वो प्लस दबाएगा तो जो दो नंबर से उनका ऐड कर लो, नहीं तो माइनस कर लो। तो काफ़ी सिंपल है ये। तो हम अपने क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सबसे पहले मैं दो इंटीजर ले लूँगा ए कॉमा बी, फिर एक ऑपरेटर के लिए कैरेक्टर ले लूँगा सी एच, फिर हम इनपुट करवा देंगे नंबर्स को, फिर हम इनपुट करवा देंगे कैरेक्टर को। हम ऐसे लिख लेते हैं C out enter the operator, सही है। इधर सी एच की जगह हम ओ पी लेते हैं, ऑपरेटर ज़्यादा ठीक रहेगा। एंटर द ऑपरेटर, इसको सिन करवा दिया हमने ओ पी को। अब अगर इफ जो हमारा ऑपरेटर है वो इक्वल टू इक्वल टू, क्योंकि ये करेक्टर है तो इसमें ये सिंगल कॉलम्स यूज होंगे। अगर वो प्लस है तो हमारा क्या कर दो, प्रिंट कर दो जो हमारे दो नंबर हमने एंटर करवाए उनका सम, नहीं तो एल्स क्या कर लो, सी आउट करवा लो उनका माइनस। तो काफ़ी सिंपल था ये क्वेश्चन। मैं चाहता हूँ कि आप यही जो चीज़ है ना, इसको पूरा कैलकुलेटर टाइप बनाइए और कमेंट बॉक्स में उसको डाल दीजिए। उसको सेव करेंगे हम और इसको रन करेंगे। तो पहले हम दो नंबर लेते हैं फोर और टू, और ऑपरेटर हम ले लेते हैं पॉजिटिव। तो देखिए इन दोनों को इसने ऐड कर लिया। पहले दो नंबर इनपुट करवाने थे हमें, तो पहले दो नंबर इनपुट करवाएंगे हम फोर और टू। फिर हमें एंटर द ऑपरेटर करना है। ऑपरेटर में कोई भी ऑपरेटर डाल दोगे तो वो माइनस ही करेगा, प्लस के अलावा कुछ भी डालोगे तो वो अपनी एल्स की कंडीशन ट्राई करेगा। देखिए टू आ गया। तो जैसे कि मैंने आपको बोला है कि आप एक कैलकुलेटर टाइप बना लेना इस तरीके से और कमेंट बॉक्स में उसको डाल दीजिए। तो ये हमारा पहला क्वेश्चन हो गया। तो अब हम अपने सेकंड क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
तो हमारा सेकंड क्वेश्चन है लीप ईयर और नॉट. इसमें हम क्या करेंगे, एक ईयर को इनपुट करवाएंगे, फिर हम देखेंगे कि क्या वो लीप ईयर है या नहीं है। काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है ये भी। तो हम तो हमें कैरेक्टर चाहिए नहीं, यहाँ हम एयर ले लेते हैं और यहाँ सिन हम खाली एयर करवा देंगे, एयर, फिर एंटर द एयर लिख लेंगे। इसको हटा देते हैं यहाँ से, यहाँ पे एयर लिख लेते हैं। सही है, हमने एयर को इनपुट करवा दिया। अब क्या चेक करना है कि वो लीप ईयर है या नहीं। तो लीप ईयर की क्या कंडीशन होती है कि जो भी हमारा एयर है अगर वो डिवाइड होता है 400 से तो इसका मतलब वो एक लीप ईयर है। ये कंडीशन आप नेट पे भी सर्च कर सकते हैं, it is a leap year, else it is not a leap year, not a leap year. काफ़ी सिंपल प्रोग्राम था ये, आशा करता हूँ आपको समझ आ गया होगा। अब इसको रन करवाते हैं हम। जैसे अगर हम 2000 ले लेंगे, देखिए it is a leap year. अगर हम आज का साल ले लेते हैं 2021 जो चल रहा है हमारा, देखिए it is not a leap year कि फरवरी में इस बारी 28 ही डेज थे। सही है, समझ आ गया, काफ़ी सिंपल था ये। तो अब हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो इस क्वेश्चन में क्या करना है हमें, तो मैंने एक कंडीशन देखी थी, अगर एक बंदे की जो हाइट होती है वो 150 से कम होती है तो उसका मतलब हम उसको स्मॉल की कैटेगरी में डाल देंगे, और अगर 150 सेंटीमीटर से बड़ी होती है तो मतलब उसकी हाइट टॉल, मतलब सिंपल हाइट है, उसकी ठीक हाइट है। तो हम इसको शुरू करते हैं, इधर हाइट लिख लेते हैं, सही है। अब यहाँ इसको एंटर द हाइट लिख लेते हैं, यहाँ पे हाइट इनपुट करवा देते हैं, बढ़िया। फिर हम क्या चेक करेंगे, अगर जो हमारी हाइट है वो ग्रेटर है 150 से, तो इसका मतलब क्या है, जो वो बंदा है वो टॉल है। एल्स अगर इससे कम है या इसके बराबर है तो वो बंदा स्मॉल है। काफ़ी सिंपल क्वेश्चन था ये। तो इसको हम रन करवाते हैं।
तो एंटर द हाइट हम लिख लेते हैं 170, तो वो बंदा टॉल है। और अगर मैं लिखता हूँ 149 तो बंदा स्मॉल है। तो हर एक चीज़ में हम कर क्या रहे हैं, सिंपली एक ऐसा प्रोग्राम ढूंढ रहे हैं जिसकी दो या दो से ज़्यादा कंडीशंस होंगी और उस हिसाब से प्रोग्राम को एग्जीक्यूट कर रहे हैं। काफ़ी सिंपल चीज़ें हैं ये। तो ये जो क्वेश्चन है पॉइंट्स इन अ क्वाड्रेंट, ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और बाकी क्वेश्चनों से बहुत अलग है। तो इसमें हमें क्या करना है, हमें दो पॉइंट्स दे दिए जाएंगे एक्स और वाई, हमें चेक करना है कि वो किस क्वाड्रेंट में लाई करेगा। तो एक बार एक इमेज आएगी, उसमें आप देख लो कि जब एक्स पॉजिटिव होता है वाई नेगेटिव होता है, तो ये सब में वो कौन से क्वाड्रेंट में लाई करता है। फिर हम ये क्वेश्चन को करते हैं। तो आशा करता हूँ आपने चेक कर लिया होगा कि ये जो पॉइंट्स है वो किस तरह से तरीके से क्वाड्रेंट में बिछे हुए हैं। तो अगर अगर हम चेक करने पे बैठते हैं, हम बोलेंगे हम दो इंटीजर ले लेंगे एक्स और वाई, तो इंट एक्स कॉमा वाई। पहले हम चेक करेंगे अगर एक्स पॉजिटिव है हमारा, ग्रेटर देन ज़ीरो है, तो हम एक नेस्टेड इफ का यूज़ करेंगे। हम बोलेंगे जब एक्स पॉजिटिव होगा फिर फिर से चेक करो कि अगर इसमें वाई भी वो पॉजिटिव है तो हमारा कौन सा क्वाड्रेंट है। जब हमारा एक्स भी पॉजिटिव होता है और वाई भी पॉजिटिव होता है तो हमारा पहला क्वाड्रेंट होता है, तो हम फर्स्ट लिख लेंगे। सिंपल था ये। अगर जो हमारा y था वो पॉजिटिव की जगह नेगेटिव निकला, मतलब हमारा x पॉजिटिव है लेकिन y नेगेटिव है, तो वो कौन सा क्वाड्रेंट होता है, फोर्थ क्वाड्रेंट। तो हम यहाँ लिख देंगे फोर्थ। काफ़ी सिंपल था ये भी। अब देखिए पहली हमारी कंडीशन क्या थी, अगर x ग्रेटर देन ज़ीरो है तो जो इसका एल्स होगा उसका मतलब क्या होगा, x लेस देन ज़ीरो, मतलब x नेगेटिव है इस बारी। तो इसमें भी हम यही सेम चीज़ें चेक करेंगे, if y is greater than zero, अगर y पॉजिटिव है और x नेगेटिव है तो मतलब सेकंड क्वाड्रेंट, तो हम लिखेंगे सेकंड, सेकंड। एल्स अगर y नेगेटिव निकला हम लिखेंगे थर्ड। तो हमारा प्रोग्राम कंप्लीट हो गया ये। तो अब हम इसको सेव करेंगे और रन करके देखेंगे। मान लीजिए, सॉरी मैंने इनपुट नहीं लगाया, तो मैं इनपुट करवा देता हूँ सिन एक्स और वाई को। सेव कर लेते हैं, आप रन करके देखते हैं। तो अगर हम x को लेते हैं वन और y को लेते हैं टू, मतलब दोनों पॉजिटिव हैं, तो आना चाहिए फर्स्ट क्वाड्रेंट। तो देखिए फर्स्ट आया। वैसे अगर आप कोई भी ले लोगे, जैसे मैं एक नेगेटिव लेके दिखाता हूँ आपको, अगर हम x को वन ले लेंगे और y को माइनस वन ले लेंगे, मतलब ये कौन सा क्वाड्रेंट है, फोर्थ। देखिए फोर्थ। तो ऐसे ही हमारा बिल्कुल सिस्टमेटिक चलेगा ये।
तो आशा करता हूँ आपको समझ आ गया होगा। तो ये एक ऐसा क्वेश्चन था जो बाकियों से थोड़ा अलग था, जिसमें नेस्टेड इफ का यूज़ हो रहा था। बाकियों में तो सिंपल एक कंडीशन थी और उसका एक अपोजिट था। तो ये क्वेश्चन मेरे को बाकियों से अच्छा लगता है। तो टाइप्स ऑफ ट्रायंगल है, ये मैंने आपके लिए एक टास्क रखा हुआ है, ये भी आप करके आएंगे और कमेंट सेक्शन में इसका आंसर डाल दीजिए। करना क्या आपने, आपने आइडेंटिफाई करना है, आपको तीनों साइड्स दी जाएंगी ट्रायंगल की, आपको पता करना है कि क्या वो इक्विलेटरल है, आइसोसेलेस है या फिर स्केलियन है। तो मैं चाहता हूँ कि आपके लिए टास्क है, क्योंकि नहीं तो अगर मैं सारे क्वेश्चंस बता ही दूंगा तो फिर आपके लिए कुछ रहेगा नहीं, आप बोलोगे प्रैक्टिस करने के लिए नहीं कुछ मिला। तो ये टाइप्स ऑफ ट्रायंगल करना और जो ऑपरेटर्स था उसमें से कैलकुलेटर बना लेना, आपकी नॉलेज बढ़ेगी और आपके लिए छोटा सा प्रोजेक्ट जैसा हो जाएगा कि भाई देखिए मैंने कैलकुलेटर बना दिया है। चीज़ें हमारी क्या क्या बची हैं, आप वाइल लूप बची है, डू वाइल बची है और स्विच बचा है, जिसकी मदद से फिर हम आगे इसको आसानी से प्रोसीड कर सकते हैं। तो मैं ट्राई करूँगा उसको कल परसों तक ख़त्म कर दूँ। उसके बाद हम हैकर रैंक की अपनी थर्ड सीरीज़ को लाएंगे, जिसमें हम जो हमारे टू स्टार से थ्री स्टार का सफ़र करेंगे। तो आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए और मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong.